नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको ba 2nd year के 4th semester में आपका जो सब्जेक्ट है sociology यानी कि समाजशास्त्र, उसके अंदर कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा। सो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में अच्छे से पता चल सके। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले अति लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानते हैं। तो यहाँ पे अति लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, सामाजिक विचलन का संक्षिप्त अर्थ लिखिए। पहला प्रश्न कह रहा है जो सामाजिक विचलन है, यहाँ पे आपको सामाजिक विचलन का संक्षिप्त में अर्थ लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, दहेज की अवधारणा स्पष्ट कीजिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो दहेज है, यहाँ पे आपको दहेज की अवधारणा को स्पष्ट करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, पारिवारिक हिंसा के चार कारण लिखिए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो पारिवारिक हिंसा है उसके कौन कौन से चार कारण हैं, यहाँ पे आपको पारिवारिक हिंसा के चार कारण लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, अंतर पीढ़ी संघर्ष के चार कारण लिखिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो अंतर पीढ़ी संघर्ष है, यहाँ पे आपको अंतर पीढ़ी संघर्ष के चार कारण लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, विवाह विच्छेद का क्या अर्थ है। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है कि विवाह विच्छेद का क्या अर्थ है, यहाँ पे आपको विवाह विच्छेद का अर्थ बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, साइबर क्राइम क्या है। छठा क्वेश्चन कह रहा है कि साइबर क्राइम क्या है, यहाँ पे आपको साइबर क्राइम के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, जाति को परिभाषित कीजिए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो जाति है उसकी क्या परिभाषा है, यहाँ पे आपको जाति की परिभाषा लिखना है। अब अगली क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रोबेशन क्या है। आठवां क्वेश्चन कह रहा है कि प्रोबेशन क्या है, यहाँ पे आपको प्रोबेशन के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, बाल अपराध के चार कारण लिखिए। नौवां क्वेश्चन कह रहा है जो बाल अपराध है उसके कौन कौन से चार कारण है, यहाँ पे आपको बाल अपराध के चार कारणों के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, पिछड़ा वर्ग का अर्थ लिखिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो पिछड़ा वर्ग है उसका क्या अर्थ है, यहाँ पे आपको पिछड़ा वर्ग का अर्थ लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, लैंगिक असमानता से आप क्या समझते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो लैंगिक असमानता है उससे आप क्या समझते हैं, यहाँ पे आपको लैंगिक असमानता के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मद्यपान के दुष्परिणाम लिखिए। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो मद्यपान है उसके क्या दुष्परिणाम है, यहाँ पे आपको मद्यपान के दुष्परिणाम बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत में आतंकवादी हिंसा के दो कारण लिखिए। तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है कि भारत में जो आतंकवादी हिंसा है, यहाँ पे आपको आतंकवादी हिंसा के दो कारण लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौदहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मादक द्रव्य व्यसन के कारण क्या है। चौदहवां क्वेश्चन कह रहा है जो मादक द्रव्य व्यसन है उसके क्या कारण है, यहाँ पे आपको मादक द्रव्य व्यसन के कारण बताना है। तो टोटल आपके चौदह क्वेश्चन हो गए जो आपसे अति लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। अब आगे हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे लघु उत्तरीय प्रश्न में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, विचलन की दिशा या प्रकारों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। पहला प्रश्न कह रहा है जो विचलन है, यहाँ पे आपको विचलन की दिशाएं बताना है या फिर उसके प्रकारों पर संक्षिप्त में टिप्पणी लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, बाल अपराध को परिभाषित कीजिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो बाल अपराध है उसकी क्या परिभाषा है, यहाँ पे आपको बाल अपराध की परिभाषा लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, श्वेतवसन अपराध को परिभाषित कीजिए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो श्वेतवसन अपराध है, यहाँ पे आपको श्वेतवसन अपराध की परिभाषा लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, मादक द्रव्य व्यसन के प्रमुख कारण कौन कौन है। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो मादक द्रव्य व्यसन है उसके प्रमुख कारण कौन कौन है, यहाँ पे आपको मादक द्रव्य व्यसन के प्रमुख कारण बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, आत्महत्या वैयक्तिक विघटन का चरम रूप क्यों है। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो आत्महत्या वैयक्तिक है, यहाँ पे आपको बताना है कि आत्महत्या वैयक्तिक विघटन का चरम रूप क्यों है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, साइबर अपराध की व्याख्या कीजिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है जो साइबर अपराध है, यहाँ पे आपको साइबर अपराध के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत में आतंकवाद के कारणों का वर्णन कीजिए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो आतंकवाद है, यहाँ पे आपको भारत में आतंकवाद के कारणों के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भ्रष्टाचार का अर्थ संक्षेप में बताइए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो भ्रष्टाचार है उसका क्या अर्थ है, यहाँ पे आपको भ्रष्टाचार के अर्थ को संक्षेप में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, निर्धनता की परिभाषा दीजिए। नौवां क्वेश्चन कह रहा है जो निर्धनता है उसकी क्या परिभाषा है, यहाँ पे आपको निर्धनता की परिभाषा लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत में जातिगत विषमता की व्याख्या कीजिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो भारत में जातिगत विषमता है, यहाँ पे आपको भारत में जातिगत विषमता की व्याख्या करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत में लैंगिक असमानताओं को कम करने के सुझाव दीजिए। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो लैंगिक असमानता है, यहाँ पे आपको भारत में लैंगिक असमानताओं को कम करने के सुझाव देना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, अल्पसंख्यक का अर्थ बतलाइए। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो अल्पसंख्यक है उसका क्या अर्थ है, यहाँ पे आपको अल्पसंख्यक का अर्थ बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत में मुस्लिम अल्पसंख्यकों की समस्याएं बतलाइए। तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है जो भारत में मुस्लिम अल्पसंख्यक है उनकी क्या समस्या है, यहाँ पे आपको भारत में मुस्लिम अल्पसंख्यकों की समस्या बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौदहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, दहेज प्रथा से आप क्या समझते हैं। चौदहवां क्वेश्चन कह रहा है जो दहेज प्रथा है उससे आप क्या समझते हैं, यहाँ पे आपको दहेज प्रथा के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पंद्रहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, तलाक से आपका क्या अभिप्राय है। पंद्रहवां क्वेश्चन कह रहा है जो तलाक है उससे आपका क्या अभिप्राय है, यहाँ पे आपको तलाक के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सोलहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, अंतर पीढ़ी संघर्ष के क्या कारण है। सोलहवां क्वेश्चन कह रहा है जो अंतर पीढ़ी संघर्ष है उसके क्या कारण है, यहाँ पे आपको अंतर पीढ़ी संघर्ष के कारण बताना है। तो ये टोटल आपके सोलह क्वेश्चन होंगे जो आपसे लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। अब आगे हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, बाल अपराध से आप क्या समझते हैं, बाल अपराध के कारणों की विवेचना कीजिए। पहला क्वेश्चन कह रहा है जो बाल अपराध है उससे आप क्या समझते हैं, यहाँ पे आपको सबसे पहले बाल अपराध के बारे में बताना है, उसके बाद आगे आपको बाल अपराध के कारणों की विवेचना करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, आत्महत्या के प्रमुख प्रकारों की व्याख्या कीजिए। दूसरा क्वेश्चन कर रहा है जो आत्महत्या है उसके कौन कौन से प्रमुख प्रकार हैं, यहाँ पे आपको आत्महत्या के प्रमुख प्रकारों के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, निर्धनता से आप क्या समझते हैं, भारत में निर्धनता की समाप्ति हेतु सुझाव दीजिए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि निर्धनता से आप क्या समझते हैं, यहाँ पे आपको सबसे पहले निर्धनता के बारे में बताना है, उसके बाद आगे आपको भारत में निर्धनता की समाप्ति हेतु सुझाव देना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, जातिवाद क्या है, भारतीय समाज में जातिगत असमानता के कारणों को विश्लेषित कीजिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है कि जातिवाद क्या है, यहाँ पे आपको सबसे पहले जातिवाद के बारे में बताना है, उसके बाद आगे आपको भारतीय समाज में जातिगत असमानता के कारणों को विश्लेषित करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, दलितों के उत्थान हेतु सरकार द्वारा किए गए प्रयासों की व्याख्या कीजिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो दलित हैं, यहाँ पे आपको दलितों को उत्थान हेतु सरकार द्वारा किए गए प्रयासों की व्याख्या करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत में महिलाओं के प्रति की जाने वाली घरेलू हिंसा की प्रकृति को स्पष्ट करते हुए इसे रोकने के लिए कुछ व्यवहारिक सुझाव दीजिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है कि भारत में जो महिलाओं के प्रति की जाने वाली घरेलू हिंसा है, यहाँ पे आपको घरेलू हिंसा की प्रकृति को स्पष्ट करना है, उसके बाद आगे आपको घरेलू हिंसा को रोकने के लिए कुछ व्यवहारिक सुझाव देना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत में वृद्धावस्था की प्रमुख समस्याओं को विश्लेषित कीजिए, इसके प्रमुख कारणों का मूल्यांकन कीजिए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो वृद्धावस्था है, यहाँ पे आपको वृद्धावस्था की प्रमुख समस्याओं को विश्लेषित करना है, उसके बाद आगे आपको इसके प्रमुख कारणों का मूल्यांकन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, रोस्टोव के विकास सिद्धांत का मूल्यांकन कीजिए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो रोस्टोव है, यहाँ पे आपको रोस्टोव के विकास सिद्धांत के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, विश्व तापन को परिभाषित कीजिए, विश्व तापन में हरितगृह प्रभाव की क्या भूमिका है। नौवां क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व तापन को परिभाषित कीजिए, यहाँ पे आपको सबसे पहले विश्व तापन की परिभाषा लिखना है, उसके बाद आगे आपको विश्व तापन में हरितगृह प्रभाव की क्या भूमिका है उसके बारे में आपको बताना है। तो ये टोटल आपके नौ क्वेश्चन हो गए जो आपसे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न तीनों तरह के प्रश्नों के बारे में बता दिया। आप इन तीनों तरह के प्रश्नों को नोट कर लीजिए और किसी किताब से सीरीज से मिलाकर के याद कर लीजिए। तो दोस्तों आज इस वीडियो को मैं स्किप करता हूँ और मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर किस सब्जेक्ट के ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।